Assalam o alaikum. Hi students, आज हम exercise number 1.6 solve the following equation by factorization, मतलब इक्वेशन को हमने Factorization मेथड से सॉल्व करना है। प्रीवियस वीडियो में हमने इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म बनाने, स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर रहे थे। आज हम इक्वेशन को Factorization मेथड से सॉल्व करके देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सॉल्यूशन देखें, x square minus five x plus six is equal to zero, ये हमारा standard form of quadratic equation है। देखें एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है यहाँ पे वन है, ये फर्स्ट टर्म है स्क्वायर वाला, ये मिडल टर्म है और ये लास्ट टर्म है। तो मतलब हमने सबसे पहले फर्स्ट टर्म को लास्ट टर्म से मल्टीप्लाई करवाना है। तो मल्टीप्लाई कराने, कराने के नतीजे में हमारे पास सिक्स आएगा, one multiply six is equal to six. अब इसी सिक्स को हम, इसी सिक्स का हम एलसीएम लेंगे, सिक्स सिक्स को टू से डिवाइड करवाएंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री। अब देखें यहाँ पे दो नंबर आया है, दो नंबर को ऐसे लिखेंगे टू और थ्री। अब देखें इस दो नंबर को माइनस या प्लस करके देखेंगे तो ये हमारा मिडल टर्म बनना चाहिए माइनस फाइव। देखिए प्लस लगाएंगे तो प्लस फाइव आ जाएगा, हमें चाहिए माइनस का, तो यहाँ पे minus two minus three is equal to minus five. अब देखें x square minus two x minus three x plus six. अब देखें ये और ये, इसमें से जो कॉमन आएगा हम ले लेंगे। देखिए इसमें से कॉमन आ रहा है x, x x square minus ऐसे ही रहा। अब देखें यहाँ से एक एक्स निकल गया, यहाँ पे बच गया टू माइनस। अब यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है थ्री, थ्री एक्स ऐसे ही रहा। अब देखिए ये माइनस प्लस से मल्टीप्लाई होगा, माइनस प्लस माइनस। अब यहाँ पे ऐसा नंबर हमें लिखना है जो मल्टीप्लाई होने के बाद सिक्स बन जाए, सिक्स आए, तो यहाँ पे टू लगाएंगे। देखिए minus three x minus minus plus three to ज़ा सिक्स। अब देखें ये और ये हमारा कॉमन है, इसको एक बार लिख देंगे एक्स माइनस टू। अब देखिए एक्स माइनस थ्री ये ऐसे ही रहा, is equal to zero. देखिए दो टर्म मल्टीप्लाई फॉर्म में हो और इज इक्वल टू ज़ीरो हो तो हम सिंपल आइदर और करते हैं। Either or x minus two is equal to zero, x minus three is equal to zero. ये minus two is equal to के बाद जाके प्लस का हो जाएगा, ये भी इज इक्वल टू के बाद जाके प्लस का हो जाएगा। अब इसका, इसको अब हम ब्रैकेट के अंदर लिख लेते हैं, टू कॉमा थ्री आंसर। अब क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास जो है, देखें ये क्वेश्चन हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं बना हुआ है, इसको हम पहले रीअरेंज करते हैं। सॉल्यूशन, एक्स स्क्वायर ऐसी रहा, प्लस का एक्स, अब ये इज इक्वल टू के बाद सिक्स प्लस का पहले लाएंगे तो माइनस का six is equal to zero. अब देखें ये standard form of quadratic equation बन गया। अब देखिए यहाँ पे कोएफिशिएंट कुछ नहीं है तो वन होता है, वन को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आएगा, सिक्स आएगा, सिक्स का एलसीएम लेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री। अब इसी तरह दो नंबर को हम ऐसे लिख लेंगे। अब देखें दोनों नंबर को प्लस या माइनस करके देखेंगे जो हमारा प्लस एक्स आना चाहिए। अब देखें माइनस टू प्लस थ्री, ठीक है, माइनस प्लस माइनस, बड़े नंबर के साथ प्लस का निशान है तो प्लस आएगा, तो ये वन आ गया। देखिए इसको x square minus two x minus three plus three x minus six equal to zero. अब सिंपल इसमें से कॉमन जो आएगा ले लेंगे, x x minus two plus ऐसी रहा। अब यहाँ से थ्री कॉमन आ रहा, थ्री एक्स, अब ये प्लस ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा, plus minus minus two is equal to zero. अब देखिए ये और ये कॉमन आ रहा है तो इसको हम एक्स माइनस टू ले लेंगे। अब ये देखिए x plus three, x plus three is equal to zero, दो term multiply form is equal to zero है, तो आइदर और, आइदर और x minus two is equal to zero, x plus three is equal to zero, x plus का इज इक्वल टू के बाद जाके माइनस ये माइनस के टू के बाद जाके प्लस, इसको ब्रैकेट में लिख लेते हैं। अब टू कॉमा माइनस थ्री, ये हमारा आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 में भी सबसे पहले सॉल्यूशन देखिए, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है यहाँ पे 2 है। सबसे पहले हमें क्वेश्चन को अरेंज करना है। टू एक्स स्क्वायर, ये प्लस का थर्टीन एक्स है, पहले लाएंगे माइनस का thirteen x plus twenty one is equal to zero. अब ये standard form of quadratic equation बन गया। अब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पे 2 है और ये लास्ट टर्म 21 है, इसको सिंपल मल्टीप्लाई कर देंगे। 21 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 42, 42 का अब हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम 2 के टेबल से करते हैं, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू। अब थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन वन ज़ा सेवन। अब देखें इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, 6 और ये एक 7 को इधर लिख देते हैं। अब देखें माइनस या प्लस करने पर हमारा माइनस थर्टीन आना चाहिए, तो minus minus six minus seven is equal to minus thirteen. अब ये दो नंबर आ गया। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। Two x square minus six x minus seven x plus twenty one equal to zero. इसमें से इसमें से अब कॉमन ले लेंगे, इसमें से टू एक्स कॉमन आएगा, टू एक्स, यहाँ पे एक्स बचा माइनस थ्री। अब यहाँ से माइनस सेवन ऐसी रहा, एक्स माइनस प्लस माइनस, यहाँ पे क्या बच गया थ्री, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, माइनस माइनस प्लस। देखें ये और ये कॉमन है, x minus three x two x minus seven is equal to zero. इधर और करते हैं, इधर और x minus three is equal to zero, two x minus seven is equal to zero. अब एक्स ऐसे ही रहा, ये माइनस के टू के बाद जाके प्लस का अब ये two x is equal to ये माइनस का है, इक्वल टू बाद जाके प्लस एक्स ऐसे ही रहा, सेवन टू मल्टीप्लाई फॉर्म में डिवाइड में आ गया इधर, इसको अब ब्रैकेट में लिख लेते हैं three comma seven by two. Answer. Question number twelve की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं बना हुआ है। सबसे पहले इसको सिंप्लीफाई करके स्टैंडर्ड फॉर्म बनाते हैं। Two x plus one x plus three plus three is equal to zero. सबसे पहले ब्रैकेट टू ब्रैकेट मल्टीप्लाई करते हैं, इसको इससे, इसको इससे। Two x square plus six x plus x plus three plus three is equal to zero. Two x square ऐसे ही रहा, six x plus x plus seven x plus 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 three plus three six equal to zero. अब देखें ये जो है हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म बन गया। सिंपल इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, two multiply six is equal to twelve. अब ये ट्वेल्व का एलसीएम लेंगे हम, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, टू टू ज़ा फोर, फोर और थ्री। अब सिंपल इसको प्लस करेंगे, four plus three is equal to seven. Two x square plus four x plus three x plus six is equal to zero. इसमें से इसमें से कॉमन ले लेंगे, इसमें से टू एक्स कॉमन आएगा, एक्स बचा यहाँ, प्लस यहाँ पे भी टू बचा, प्लस अब यहाँ पे थ्री कॉमन आएगा, x plus two equal to zero. देखिए ये और ये कॉमन है तो एक बार लिख लेंगे x plus two, two x plus three, two x plus three is equal to zero. दो टर्म मल्टीप्लाई फॉर्म में is equal to zero, either और, आइदर और x plus two is equal to zero, two x plus three is equal to zero, x is equal to minus two, X equal to minus two, two x is equal to plus का इज इक्वल टू के बाद जाके माइनस का three, x is equal to minus three, two multiply form में इज इक्वल टू के बाद जाके डिवाइड, इसको हम ब्रैकेट में लिख लेते हैं, minus two comma minus three by two answer. Question number fifteen, fourteen की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, इसको भी पहले सिंप्लीफाई करके स्टैंडर्ड फॉर्म बनाते हैं। Two x four x minus one is equal to fifteen, eight x square minus two is equal to fifteen, minus two x minus two x, eight x square minus two x equal to, तो पहले लाएंगे 15 को, minus fifteen is equal to zero. अब ये बन गया स्टैंडर्ड फॉर्म। देखिए 8 को 15 से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो क्या आएगा हमारे पास, 120। 120 का हम एलसीएम ले लेंगे, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ज़ीरो का ज़ीरो, टू थ्री ज़ा सिक्स, ज़ीरो का ज़ीरो, टू वन ज़ा टू, एक हासिल इधर लगा, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री। अब देखें इसको मल्टीप्लाई करते हैं, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर्टी थ्री ज़ा वन ट्वेंटी। नहीं गलत हो रहा है ये। देखें टू टू ज़ा फोर, ये दोनों को पहले मल्टीप्लाई कराएंगे, 4 और 3 से मल्टीप्लाई कराएंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व आ गया। अब ये 5 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 10। अब देखें, अब इसको हम प्लस माइनस करा के देखेंगे, जो हमारा माइनस टू आना चाहिए मिडल। अब देखें minus twelve plus ten, minus plus minus, minus two x, twelve में से टेन गया, टू बचा, तो माइनस टू एक्स बचा।
करके देखते हैं इसको। Eight x square minus twelve x plus ten x minus fifteen is equal to zero. अब देखिए इसमें से कॉमन ले लेंगे, इसमें से, इसमें से, इसमें से कॉमन क्या आएगा, फोर एक्स, यहाँ पे बच गया टू, टू एक्स माइनस यहाँ पे बच गया थ्री, प्लस ऐसे ही रहा। अब यहाँ इन टेन और फिफ्टीन में से कॉमन क्या आ रहा है, फाइव, फाइव कॉमन आ गया, two x plus minus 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 three, five three था fifteen, minus plus minus minus equal to zero, equal to zero. अब देखिए ये और ये कॉमन है, हम एक बार लिख लेंगे इसको, two x minus three four x plus five is equal to zero, equal to zero, equal to zero. अब देखिए आइदर और करते हैं, आइदर और two x minus three is equal to zero, four x plus five is equal to zero, two x ये माइनस का थ्री इज इक्वल टू के बाद जाएगी plus x is equal to three by two, equal to three by two. अब ये देखो फोर एक्स प्लस के टू के बाद जाके माइनस का five, x is equal to minus five upon four. अब इसको ब्रैकेट में लिख लेते हैं, three by two comma minus five by four answer. Question number fifteen आप लोगों का होमवर्क है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये एक्सरसाइज के तमाम क्वेश्चंस समझ आए होंगे। वीडियो अगर मेरे चैनल पे आप नए थे तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट ज़रूर करें आपको वीडियो अच्छी लगी या नहीं, और हर आने वाली वीडियो ताकि आप, आपके पास बआसानी पहुंच सके। इस, ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, ये बहुत इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है। इसका एक पार्ट बोर्ड के पेपर में लाजमी आता है, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको वॉच करें, प्रैक्टिस करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।